जो घोषणा पत्र आया है और उससे पहले भी जो प्रधानमंत्री ने दावे किए थे कि वो आयुष्मान कार्ड गरीबों को दे रहे हैं इलाज के लिए तो आपको आयुष्मान कार्ड की कुछ सुविधा मिली अब तक?
नहीं कुछ नहीं मिला है।
तो आप सरकारी अस्पतालों में जाते होंगे।
किस लिए जाएँगे वो सब मिलने वाला नहीं है खाली एगो हवा है। वो जो मोदी जी दे रहे हैं हवा दे रहे हैं कुछ नहीं।
अच्छा और अभी राहुल गांधी ने भी बोला है कि वो 25 लाख तक का मुफ्त इलाज करवाएँगे अगर वो जीत गए तो गरीबों के लिए। तो इस पे आपको भरोसा है?
कुछ नहीं उसको पर भी भरोसा नहीं मेरा। नहीं है। केजरीवाल जी दिए हैं हमको बिजली फ्री पानी फ्री झुग्गी दिए हैं कभी कभी कहूँ कहूँ उनको पर भरोसा है।
और मोदी और राहुल गांधी पे बिल्कुल भरोसा।
नहीं नहीं।
अभी तक मोदी ने जो दावा किया था कि वो आयुष्मान कार्ड देंगे और पाँच लाख का मुफ्त इलाज वो करवाएँगे कुछ ऐसी सुविधा आपको मिली है अब?
अभी तो नहीं मिला है, लेकिन आने वाले समय में ज़रूर मिलेगा।
अच्छा, अभी तक उनको नहीं मिला है उनका इतना लंबा प्रधानमंत्री का कार्यकाल रहा उसके बाद भी आपको नहीं मिला और अभी भी आपको उनकी गारंटी पे भरोसा क्यों है?
बिल्कुल कर रहे हैं भरोसा इसलिए कि पहला हमारे देश का प्राइम मिनिस्टर ये आए हैं जो हमारे देश को संविधान के तहत पहले था ये लोहा और अब लोहा स्टील हो गया ये। ये देश से पूरे विश्व डरता है। ये देश को इतना मज़बूत स्ट्रांग बना दिए हैं। ऐसा कभी बना नहीं था। एक लाल बहादुर शास्त्री आए थे प्राइम मिनिस्टर, एक दूसरा ये है जो हमारे देश के हित में सोच रहे हैं।
और यही और यही दावा अब राहुल गांधी भी कर रहे हैं कि वो बुजुर्गों के लिए 25 लाख तक का मुफ्त इलाज करवाएँगे उन पर आपको भरोसा है?
वो केवल मुँह से बोल सकते हैं, कर नहीं सकते। सत्तर साल में तो किए नहीं, अब क्या करेंगे वो? सत्तर साल में तो उनसे कुछ हो नहीं पाया, अब आगे क्या कर पाएँगे वो? उनका भरोसा खाली मुँह का बोली बोलना है। समोसा दे देंगे हम, लेकिन समोसा दिखाएँगे, देंगे नहीं। बस इतना ही उनका है शुरू से अभी तक। उनके वंशावली सोचते हैं मेरे ही राजनीति रह जाए और किसी को बने ही नहीं। जिसके घर में सरकारी नौकरी है उसी का मिले, दूसरे को मिले ना। ये सरकार तो ऐसा कर नहीं रहा है। दो लाख रुपए सैलरी लेता है, बीस हजार कटा करके जाकर सैलरी उठा लेता है। इससे बढ़िया प्राइवेट कर दिया तो दस घर के तो रोटी मिल रहा है। इससे मैं खुश है, ऐसा प्राइम मिनिस्टर ना कभी आया था ना कभी आएगा।
अच्छा आपको क्या क्या सुविधाएँ मिली हैं मोदी की सरकार में अब तक?
मोदी के सरकार में हमें ये सुविधा मिला है कि अभी तक तो राशन उन्होंने मुफ्त बांटा है, सारे देश को, देशवासी को भूखा रहने नहीं दिए। दूसरी चीज़, कोई आर्थिक स्थिति देश में जब आता है तो कचरा साफ करने में इनको अभी तक टाइम लग गया। अब जो ये करेंगे वो देश के हित का बहुत ऊंचा स्तर पे ले जाएंगे, बहुत ऊंचा काम करने वाले हैं ये। लोगों को रोजगार रोजगार लग रहा है ना, रोजगार कर नहीं पाएगा दो चार महीने के बाद, इतनी रोजगार मिलने वाला है।